गर बैठे निशुल्क संगीत सीखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें जैसे कि थोड़ी दिर पहले आपने सवाल किया कि हम बेसूरे क्यों होते हैं है ना कि गाते गाते सूर नहीं लगता है या ऐसा लगता है कि बाकी जो चार लोग साथ में गा रहे हैं वैसा हम नहीं गा रहे हैं हमारा कुछ अलग सूर जा रहा है खैर अगर ये हमें मालूम चल रहा होता तो हम बेस्वरे नहीं होते लेकिन ये आपको कोई और रियलाइज कराता है कि आप सही नहीं गा रहे हो कुछ गड़बड हो रहा है साथ में नहीं गा रहे हो तो आपको भी लगने लगता है realize कराना in the sense यानि आपको लगने लगे बाकी तो बताना होता है मैंने कहा कि भई आप सुर में नहीं हो ये चार लोग गा रहे हैं आप भी साथ में गा रहे हो तो वो सुर में नहीं लग रहा है तो वो तो बताना हुगा लेकिन ये चीज अगर आपको एहसास हो गई तो तो कुई चीज का मतलब है इसका मतलब आपको वो चीज समझ आ रही है यानि कि सुधार की उमीद है कि वो आपको अगर चीज समझ आ रही है कि हाँ मैं गलत कर रहा हूँ तो सुधार की उमीद है ठीक है यह आपका नहीं बहुत से लोगों का सवाल है कि हम बेसूरे क्यों होते हैं अकेले गा रहे हैं तो बड़िया गा दिया लेकिन साथ में गाया तो बेसूरे हो गई एक ये भी चीज़ होती है एक होता है सवाल कि हम तो खुदी बेसूरे हो जाता है उसके हमें अलग-अलग meaning निकालने पड़ेंगे कि कहां हम बेसूरे होते हैं, कितने होते हैं, वो भी depend करता है जैसे कि कई अच्छे सीखे हुए भी होते हैं, वो भी बेसूरे होते हैं, लेकिन कम, थोटी-थोटी जगाँ पर कहीं कोई मुर्की ली, तब बेसूरे हो गए, या कोई हरकत ली, कोई सरगम ली, या कोई गाने की लाइन थी, वो सुर सुनाई नहीं देनी की वज़े से, या कुछ disturbance की वज़े से बेसूरा होगा, वो minute बेसूरा पन है एक बेसूरा पन होता है, scale बदल जाना, वो बेसूरा नहीं होता है, particularly, scale बदल जाता है गाने का, और ये होता है, ज़ादा तर अंतरे के वक्त मैं अभी voice note दे रहा था किसी को, आपने भी सुना होगा तब whatsapp पर, वो लोग कह रहे थे कि वह गाने में बेसूरा पना रहा है, तो उनको मैंने एक चीज क्या समझाई, जहां गाने में cut है, pauses है, line अलग-अलग है, वहां बेसूरा होने के chances जादा है, बजाए कि अगर गा आने को कहो तो सारे गामा बादा निसा, एक flow में आ रहा है, एक से एक कड़ी जुड़ी हुई है, एक से एक सुर जुड़ा हुआ है, तो वो सुर में हो जाता है, लेकिन मैंने जैसे ही दूसरा पेज बोला, जो अलंकार का, या निसा गरे मागा पामाधा, बेसुरे होने के चांसे ज़ादा है, कड़ी नहीं है, जुड़ाव नहीं है, सासे रे जुड़ा हुआ है, सासे गर नहीं जुड़ा हुआ है, है ना शुरुवाती दोर में आपको यह मुश्किल पढ़ जाता है, सासे गर की दूरी तय करना, सा गर बोलते ही गर कुछ और हो जाता है, और र तेरी बात बताओं अगर जल्दी हो रहे हैं धीरे हो रहे हम सीडियां कभी धीरे नहीं चड़ते हैं हमें से कूदगूद के शुरुवाती करी तो एक एक सीडियी लेकर उसके बाद आदत पढ़ती है कूद गूद के एक से तीन तीन चैनल चैनल से सीधा उपर यह क्या हो रह है सारे गहम पधनी सासे उंचा ये सब मानते से पाउचा है पर से उपर वाला पाउंचा है तो सी यह जब तक एक सीड़ी पर खड़े होगर चलने की आदत नहीं बनेगी तब कूद कूद के कैसे चल दूगे ये ना इसलिए क्या होता है अंत्रे में हाँ मैं उनको chords के बारे में बता रहा था हूँ उन्होंने पूंचा था कि chords पर गाना कैसे गाए तो मैंने बोला था कि भी आपको शुरुवाती chord मिल जाए बस उसके बाद आप स्थाई स्थाई तो पूरा बिना chord के भी गा सकते हो क्योंकि शुरुवाती chord यानी गाने की शुरुवात क्यों से सुर से होती है है ना जैसे यादपिया की आए है यादपिया की आए ये सा से शुरू नहीं हो रहा गंदार से शुरू हो रहा है कोई भी गाना जरूरी नहीं है सा से शुरू हो कोई से भी सूर से शुरू हो सकता है, गाना composition है, है ना तो सागा माधानी सा ये मान लीजे ये सूर है, ये scale है, सागा तो मैंने जो chord दिया, वो गंधार को center में रखते हुए chord दे दिया कि सागा तो आप वहां से गंधार को पकड़ के याद पिया अगर मैं सा देता, सा और आप बोलो, अब गाओ सा याद पिया तो सा से पहले तो आपको दिमाग से गंधार की दूरी तही करने पड़ती और एक मैने सीधा ही गंधार दिया तो ज़्यादा असान है, है ना और फिर दूसरा chord आपको कहां देना पड़ा अंतरे की शुरुआत में क्योंकि इस थाई के बाद होता है म्यूजिक बीच का एक म्यूजिक पीस बजता है कुछ ने कुछ इंस्टूमेंट पे बज़रा है या कोई आलाप हुआ या सरगम हुई किसी और का, आपका नहीं मान लीजिए तो वहाँ आपका क्या टूटा? Flow यानि कि अब आपको दुवारा अंतरे के सुर को पकड़ने के लिए अंतरे का जो सुर है वो चाहिए कि अंतरा जो शुरुआत है वो सुर कौन सा है? जैसे ये जो सुर है ये चाहिए था आपको है ना बीच में म्यूजिक वगरा आगया अब ये सुर मध्यम है मध्यम से उठ रहा है तो मध्यम दे लिए तो मध्यम से उठा लिए आपने फिर मैं हर्मोनीम अगर बर्ण भी कर दू तो एक सिंगर जो ज़्यादा स्वर को नहीं समझता है आपको गा सकता है यानि आप सब को मैं गवा सकता हूं ऐसे आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी क्योंकि आपको पता ही नहीं पढ़ रहा है मैं हर्मोनीम पर क्या बज़ा रहा हूं आपको बस लग रहा है मैं साथ मैं हर्मोनीम बज़रा है हमारे ठीक है तो एक वो बे सुरापन है कि अंत्रे के बाद पकड़ने में ठीक है ये जनरल ही आपका होता है और ये जनरल ही ज्यादा सतर सिंगर्स का होता है कि अंत्रे में स्केल बदल जाता है कई होते हैं जो बिना समझे भी वो सुर को पकड़ लेते हैं क्योंकि उन्हें नोटे ये एक practice होती है, सा से पह, पह से सा, सा से सिधा सा, सा से उपर वाला पह, पह से सिधा नीचे वाला पह, फिर सा, ये practice होती है, ये कैसे कर पाओगे, ये मैंने harmonium में भी leaping exercises के नाम से, एक fast harmonium techniques जो playlist है, उसमें दे रखा है, leaping exercises, उसमें भी मैंने बताए कि जो practice है, सा से, एकदम खरज का सा उठाओ, पहली काली से, सा, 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 फिर रे, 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 इसको अगर practice करते हो, तो हाथ को वो सीडियां पता पढ़ जाती है, कि कितनी दूरी पर है, कि सा से ये वाली दूसरी सीडिया, ये कितनी दूरी पर, सा, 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 रे, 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 ये बजाना अपने आप में मुश्किल बात है, क्योंकि इसमें आपको पकापन चाहिए, कि आपको पता है कहां से कितनी दूरी पर सुर है, तो ये सुर की बात है, है ना जैसे वो हाथ में हार्मोनिय में होता है सेम आप गईकी में भी गर सकते हैं ठीक है एक बेसुरा पन होता है नाक में गाना ये बेसुरे पन के टाइप्स बता रहा हूँ लेकिन गाईकी में कोई ऐसा प्रयोग आया कि कहीं एक आद कोमल भी लगा दिया, वो विवादी हुआ, विवादी यानि जो उसमें नहीं लगता था, इन साथ शुद्ध में एक कोमल लगा दिया मैंने एक्स्ट्रा, सारे गामा पधा निसा, रे सा निधा पमगरे सा, ये रे तो विवाद पैदा हुआ, है ना, कि ये तो गलत था, लेकिन वो गलत नहीं, मैंने जान मूच के गलती करी थी, ये यूँ कहलो, गुस्ताकी करी थी, है ना, मगर वो अच्छी वाली थी, यानि वहाँ खुबसूर्त ही आई थी, जैसे याद पिया के आए, ये जो ठुमरी है, बड़े गुलाम लिखान साब की, ये भिन्रश रजराग में है, इसमें सारे सुर्फ शुद्र लगते हैं, सागा माधानी सा, प्योर सुर्फ हैं, लेकिन ये प्योर है नहीं, इसको गाते हो, तो बारा के बारा सुर्फ यूज हो जाते हैं, जबकि इस राग में तो ऐस ये निसा धा, धा धा सानी धा, ये धा कोमल भी लग गया, दोनों धावत साथ में लगें, जबकि शास्द्रे संगीत क्या कहता है, कि दो सेम प्रकार के सुर्फ यानि जो कोमल भी तीवर भी हैं, वो साथ में नहीं लगने चीए, तो बेसुरा पन होता है, लेकिन कहां लग जलते हैं, गलती से आप से लग गया, वो बेसुरा पन है, उसको बेसुरा पन कहेंगे, हाँ, तो टॉपिक क्या चल रहा था, नात वाला बेसुरा पन, ये बहुत सारे लोगों की समझ सा है, कि गाएंगे, ये मैंने जान बूच के किया, नासिका का प्रयोग करके, है ना, एक तो ये नासिका बहुत जादा है, ये लिमिट है, उसके पाद हलकी हलकी, ये हलकी वाली है, तो इसको दूर करने का एलाज है, एक ही इलाज है, मूँ खोलकर रियाज करिए है ना, आवाज को खोलने के लिए, दबी आवाज है आपकी उसको forceful, punchful बनाने के लिए, मूँ खोलकर रियाज करना पड़ता है साका, अ, उ, ओ, अ, उ, ये पांचो अक्षनों का जो आप सभी करते हैं मगर सिर्फ ये रियाज करने से कुछ नहीं होगा अगर इसे, जो, जो चीज़ें तरीके बताएं हैं, वैसे ना करूतो है ना, उस चीज़ की तासीर नहीं है मगर उस चीज़ को अगर वैसे न किया जाए तो, कुछ नहीं होगा, ठीक है तो उसको दूर करने के लिए मूँ खोल के रियाज कीजिए और आपका जो सुर जा रहा है कोशिश कीजिए वो नाक में ना जाए सुनिए ध्यान आपको ही देना पड़ेगा कोई और बार-बार कितनी बार ध्यान देगा मैं कब तक बैठारूंगा आपके साथ मैंने बता दि की बात है, गुरु अगर बार-बार सुन रहा है तो दो-तीन बार बतानी की बात है, हर बार बतानी की बात तो नहीं है, मैं साथ में बैठा के रियाज नहीं कर सकता न zitten, अपके बता दि़िया एक बार तो आपको उसको फोलो करना है, तो नाक का सॉलिशन भी ही है, कईयों बेसुरान हो, ये गलती है, ऐसा नहीं करना, उचा हो, नीचा हो, आवाज खुली हो नीचा है, क्या होगा, जाद से जाद आवाज भटेगी माँ पे, इससे ये तो मालूम पड़ेगा, कि वो रेंज में नहीं है आपके, वो चीज आपके रेंज में नहीं है, तो उस पर वर् ये फॉल्सीट होती दूसरी, दूसरा सब तक भी आप चलेगे, लेकिन ये गलती है, ये गलत है, ये वेस्टन म्यूजिक है, वेस्टन आपने सिंगिंग सुनी होगी तो वो ऐसे करते हैं, पर हम वेस्टन थोड़ी हैं, तो इंडिन क्लासिकल गा रहे हैं, और हमारे जो ग जन होगा, वो हिंदी ही होगा, हिंदुस्तानी ही होगा, तो उसमें गाईकी भी हिंदुस्तानी होनी चाहिए, शब्दों की तो खैर क्या ही बात करूँ मैं, लेकिन गाईकी तो हिंदुस्तानी होनी चाहिए, तो मेरे ख्याल से छोटे मोटे बेसुरे पन हैं, और अगर आ लगता है क्या समस्या आती है अलग हो रहा था आपको आप भी खुद मेरे बिशारे कर रहे हैं हाँ चलो यह अच्छा वह याद दिला दिया कि इसको और एक इसको दूर करने का एक और तरीका है जो स्केल चल रहा था आप उसको सुन नहीं पाए समझ नहीं पाए इसलिए नहीं कर पाए समझते कैसे हम सुन कर अगर मैं बोलता रहूं आप बोलते रहें मैं कुछ बोल रहा हूं आपको कुछ समझ नहीं आएगा आप क्या बोल रहे हैं मुझे कुछ समझ नहीं आएगा क्य क्यों तूकि क्म्यूनिकेशन लगातार होता जा रहा है, आप बोल रहे हैं? मैं बोल रहा हूँ, आप बोल रहा हैं? बहुत ही फेम autor होत है, तांसेन बनने से पहले कांसेन बनना जरूरी है, कांसेन यानी सुनना बहुत जरूरी है. मैंने कुझ ने कर रहे, छोज जा- थाटों को, अलंकारों को, स्केल्स को, रागों को, गानों को, बजाया सर्फ, संगत करी, है ना, सोलो बजाया, गाईकी नहीं करी, जब थोड़े बहुत समझ आने लगे, जब मालूम पढ़ने लगा कि हाँ या है या घल्ती होती है, तब गाईकी शुरू करी, गाईकी ये confirm हो जाए कि आप गलत कर रहे हैं तो better होगा इससे क्या है उमीद होती है सुधरने की एना बागी गलत ही करते जाओ करते जाओ और आपको मालूम ही नहीं पढ़ रहा है कि गलत हो रहा तो कोई उमीद नहीं है ठीक है तो अगर इस समस्या को दूर करना है मैं ये कईयों को क होंगा सुनना शुरू करो गाना बंद करो मुश्किल है मुश्किल है कंट्रोल करना लेकिन यही एक तरीका है बागी इस धर्ती पर आपको कोई सुर में नहीं ला सकता अगर आप गाते ही रहुए अच्छा जब किसी का कोरस देते हैं या कोई कंपोजिशन चाहिए जैसे म पिता जी कहते हैं वही एक गाना अगर आपको करना है film इगाना कोई सा सौ वार सुन लो हो जाएगा क्यों केते हैं क्योंकि सुनने से उसकी कंपोजिशन दून बारिकिया सब मालू पड़ेगी किस से सुनने से तो नहीं सुनोगे तो कैसे चलेगा तो उन सुनों को सुनना पहले जरूरी है कई समय तक अब यह सब की अपनी अपनी capacity grasping power किस्मत destiny है कि उनको कब तक सुनना चाहिए और कब तक वो आ जाता है उनके दिमाग में बैठ जाती है चीज़ बस सुनते रहे आ जाएगी उस दिन आ जाएगी नहीं आने तो नहीं आएगी है ना और इस चीज़ को बस मान के चलिए कि आएगी निराशावादी मत बनिये कि नहीं आएगी कि यह कई students आ जाते मेरे पास online भी offline भी कि हम नहीं है सुर में क्या करें बेसुर अपन कैसे बाकि जो बारी किया है वो सुदरते सुदरते सुदर जाएंगी अनुभव से बाकि एक बारी की तो हम समझ जाएंगी ओवरॉल sketch की हाँ ये बेसुर अपन इसको कहता है सुरिला ये है ये वो है ये बाकि ये सारी चीज़े मेरा अनुभव है जो मैं शेयर कर रहा हूँ आपके साथ है ना तो मेरे ख्याल से आपको सबको समझ आ गई होगी चीज़ तो कैसे बेसुर अपन दूर करना है सुनना है जादा है ना ना की आवाज कैसे दूर करनी है मूग होल कर रियाज करना है उस पर ध्यान देना है और गानों को कम गाएं क्लासिकल का जादा रियाज करें तो गले में जो मुर्कियां हरकते होती है ना गाई की अगर आपके कंट्रोल में नहीं है तो वो किसी काम की नहीं है समझ र स्वाब है लोग कि कहेंगे कि फिर समझ आना मतलब क्या मतलब कि वह आपके कंट्रोल में हो अगर आप सुर को समझते हैं यह मेरे दिन में मेरे विचार चल रहा था मंधन हो रहा था कली मैंने जो परसों शायद वीडियो दिया इस पर किसी ने सवाल किया नहीं मेरे ही अंदर यह सवाल उठा कि लोग ऐसा पूछ सकते हैं कि सर फिर समझ आने का क्या मतलब है तो अगर आपको सुर समझ आता है तो सुर आपको हर जगा दिखेगा सिर्फ गाने में नहीं वादन में भी दिखेगा सामने सितार बज़ा रहा हो वो भी आपको समझ आएगा क्योंकि उसमे गाड़ी भी चल रही है ना तो पता पड़ जाएगा है यह एक लए जारी है इसके हिसाब से मैं देखो यह दोगुन करके दिखाता हूँ यह समझना कि जब समझ आता है तब आत्मसात हो जाता है आदत बन जाती है लए और सुर आदत बनना हर जगा नजर आने लगता है न ना एक दिन तो हम गुरुजी के यहां बैठे हुए थे तबला क्लास थी जो स्केल चल रहा था अचानक मतलब घर है बार सड़क पर अभी जैसे हम यहां बैठें बार सड़क पर एक गाड़ी गुजरी उसने हौन बजाया मैंने का सर यह हौन भी इसी सुर में बज़े रहा थ यह जो गेट की जो आवाज आती है वो पहली काली का सर है यह सुर है अगर आपको समझ आते हैं तो नजर आएंगे हर जगा लए है समझ आती है तो हर जगा नजर आएगी आप करोगे कहीं भी करने लगोगे कहीं हिचकिचाओगे नहीं तो वो सारी चीज़ें हैं बाकी तो की आवसकता है हमसे जुड़ने की आवसकता है संगीत प्रवावल्ड के अगर वाट्सप नंबर आपको स्क्रीन पर आ रहा है घर जुड़ना चाहते हो तो मैसेज कर दीजिए और थोड़ा वेट कीजिए रिप्लाई का क्योंकि रिप्लाई में टाइम लगता है काफी मैसेज और ना सब चीजें हमने ओनलाइन दे रखिए जो भी सीखना है टाइप करके साथ में संगीत प्रवावल्ड डाल दीजिए सीखते रहें और सब्सक्राइब कीजिए सब्सक्राइब सब्सक्राइब का किया इन टीजिए करके स स्ब्सक्राइब का फेजिए